दोस्तो नमस्कार, सुवागत है एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल कॉम्पटीशन यूज़ बे, दोस्तो जैसे कि आप लोग जानते हैं, जे डबल ई और नीट से समंदी जो भी जानकारी मिलती है, सबसे पहले आपके अपने चैनल कॉम्पटीशन यूज़ दोस्तो इस समय की सबसे बड़ी खबर आप लोगों को बताने वाला हूँ, महाखुशकबरी दोस्तो होने वाली है, जे डबल ई और नीट के जो भी छाते हैं दोस्तो जो पेपर देने वाले हैं, पेपर रद मुद्दे पर अब तक की सबसे बड़ी खबर आप लोगों को बताने वाला हूं तो वीडियो को दोस्तों पूरी देखिएगा चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे ताकि आप लोगों को हर अपडेट सबसे पहले मिल सके तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं काफे महत्मूर जा आप लोगों को इस वीडियो के माध्यम से मिलने वाली है तो यहां पे दोस्तों आप लोग देख सकते हैं समर्थन यहां पे मिलता हुआ नजार आ रहा है नीट जे डबली टालने के लिए कई विरोधी दल दोस्तों साथ आ चुके हैं छात्रों के साथ में दोस्तों खड़ हो चुके हैं करोना महमारी के कारण दोस्तों चात्र भी और अभिवावक भी काफी लंबे समय तक जो यह दोनों प्रिवेश परिक्षा हैं उनको टालने की मांग कर रहे हैं ऐसे में दोस्तों मोधी जी को भी पत्र लिखा गया है कि जो परिक्षा है उसे टाल दिया जाए पूरी खबर को दोस्तों देखने वाले हैं और जो मोधी जी को पत्र लिखा गया है वो भी देखने वाले हैं तो पेपर रदमुद्धे पे दोस्तों पूरा का पूरा देश में एक तरीके से दोस्तों कह सकते हैं भूचाल आ गया है सभी लोग दोस्तों स्टूडेंट का स JEE टालने की मांग कर रहे चात्रों और अभिवावकों को सियासी दलों का समर्तन मिला है देश की मुख्य विपक्षी पर्टी कांग्रेस समित कई दिलों ने सरकार से महमारी के कारण परिक्षा सगित करने की मांग की है कॉंग्रेस के पूर्वध्यक्ष राहूल गांदी जी टूइट करके सरकार को नीट और JEE की परिक्षा पर छात्रों के मन की बात सुननी चाहिए ये दोस्तों कहा है इससे पहले NDA का हिस्सा लो जापा के अलावा राजत और आप भी परिक्षा टालने के मांग कर चुके हैं वहीं विविन छात्र दलों ने भी सोशल मीडिया पर परिक्षा टालने के लिए अभियान चलाये हुआ है तो यानि के दोस्तों हर तरफ से आप लोगों को सपोर्ट मिलना है और प्रिधान मंत्री को भी दोस्तों पत्र लिखा गया है वो भी आप लोगों को दिखाने वाला हूँ तो यहां पे दोस्तों आप लोग देख सकते हैं नीट जे डबली टालने के लिए मोधी जी को पत्र यहां पे लिखा गया है और कोट की तरफ से भी दोस्तों कुछ महत्मूर बयान आये थे वो भी आप लोग यहां पे देख सकते हैं तो आप लोगों को दोस्तों क्या लगता हैं तो आप लोग मुझे बताईएगा दोस्तों क्या परिक्षा होनी चाहिए या परिक्षाओं को टाल दिया जाना चाहिए यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं एंटी है उसका कहाना है कि शुकरवार को कोट ने परिक्षाओं इस्तगित करने की मांग को लेकर रद की गई आप परिक्षाओं के बाद आप परिक्षाओं सगित करने का कोई कारण नहीं है परिक्षा तैसमय पर होगी यानि कि दोस्तों एंटी ये पूरी तरीकिये से अड़ चुका है परिक्षाओं करवाने को लेकर और यहां पर आप लोग देख सकते हैं जो सुब्रमन्यम स्वा चाल दीती हैं अगर यो परिक्षाओं टाली जा सकती है तो ने ज्वी की परिक्षाओं जा सकते हैं और यहां पर दोस्तों आप लूग देख सकते हैं जो हैं उनका पर बड़ा बयान आया है यह नाइंसाफि रोकरू करोनम हमारी के दोर में परिक्षा प्रक्षाbee में लोगों को सबसे पहले प्रोवाइट की जाएगी तो चैनल को सबस्क्राइब करना न भूलें जो भी दोस्तों जनकारी मिलेगी हम आप लोगों को सबसे पहले प्रोवाइट करवाएंगे फिलार दोस्तों वीडियो में इतना ही जै हिन जै भारत